हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel updates that matters में,
दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते होंगे कि हम आपको van daroga परीक्षा में पूछे गए प्रश्नों की Answer Key प्रोवाइड करा रहे हैं।
जिसमें कि हमारा ये पार्ट टू है। एक से पचास तक के क्वेश्चंस के आंसर हम आपको पार्ट वन में बता चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है या फिर जो है वीडियो के एंड में लिंक दे देंगे, आप वहाँ से देख सकते हैं।
दोस्तों हो सकता है कि आपके प्रश्नों का सीरियल नंबर अलग हो, लेकिन आप अपने क्वेश्चन के अकॉर्डिंग यहाँ से मैच कर सकते हैं।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों 51 नंबर का क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से क्या वन बंदोबस्त पक्ष या विंग की गतिविधि है? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सीमा स्तंभों के निर्माण से संबंधित गतिविधियों का प्रबंधन। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 52 है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा सरकारी मंच भूमि नामांतरण और भूमि अभिलेखों के रखरखाव के लिए सहायक है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ई धरती, option number C. Next question है कि निम्नलिखित में से कौन सा अधिनियम आरक्षित वन के उत्परिवर्तन से संबंधित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, वन संरक्षण अधिनियम 1980। तो दोस्तों अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि वन भूमि को गैर वन उद्देश्यों के लिए परिवर्तित करने की अंतिम अंतिम मंजूरी डैश द्वारा दी जाती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा एम ओ ई एफ। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैर वन उपयोगों के लिए वन भूमि के परिवर्तन के लिए केंद्र सरकार द्वारा निर्धारित सबसे महत्वपूर्ण शर्त निम्नलिखित में से कौन सी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा प्रतिपूरक वनीकरण यानी कि compensatory afforestation, option number C. अब यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 2019 में निम्न में से कौन सा FSI forest fire alert system launch किया गया था? तो यहाँ पर इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तीसरा। उसके बाद में क्वेश्चन अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा केंद्र प्रायोजित योजना वन अग्नि निवारण और प्रबंधन का दीर्घकालिक लक्ष्य है? तो इसका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वनाग्नि की रोकथाम के लिए प्रभावी जागरूकता अभियान चलाना। उसके बाद में हमारा क्वेश्चन अगला है कि सक्रिय आग से तापीय उत्सर्जन का पता लगाने के लिए कौन से उपग्रहों का उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पर इसका सही आंसर हो जाएगा, यहाँ पर ऑप्शन दिए हुए हैं आपके मोडिस, जी सेट, नोवा या इनसेट थ्री डी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन और फोर, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा वन और फोर्थ। उसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी आग सबसे तीव्र होती है और अक्सर इसे नियंत्रित करना सबसे कठिन होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, छत्र अग्नि यानी कि क्राउन फायर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित वन उत्पादों को उनके संबंधित पौधों के साथ सुमेलित कीजिए। तो यहाँ पर आप ये देख सकते हैं, यहाँ पर इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ए का फोर, बी का फर्स्ट और सी का सेकंड और डी का थर्ड। तो यहाँ से आप मैच कर लीजिएगा। उसके बाद में जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा वन धन योजना न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी कि एमएसपी के माध्यम से लघु वनोपज एमएफपी के विपणन के लिए तंत्र और एमएफपी के लिए मूल्य श्रृंखला के विकास का एक घटक है, जिसे डैश द्वारा राष्ट्रीय स्तर पर नोडल एजेंसी के रूप में कार्यान्वित किया गया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ट्राइफेड। उसके बाद में यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लाख एक राल जैसा पदार्थ है जो डैश द्वारा स्रावित होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा कीट। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामुदायिक दावतों और अनुष्ठानों के दौरान विशेष रूप से उपयोग किए जाने वाले कप और प्लेट बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला लघु वन उत्पाद डैश है। तो यहाँ पर इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, माहुल के पत्ते। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का एकमात्र वन प्रमाणन संगठन है जिसे विश्व स्तर पर मान्यता प्राप्त है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा N C C F, option number A. Next question है हमारा कि वन प्रमाणन से संबंधित एफएससी का पूर्ण रूप क्या है? तो एफएससी का पूर्ण रूप यहाँ पर होगा फॉरेस्ट स्टीवर्डशिप काउंसिल, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वन प्रमाणन के समर्थन के लिए कार्यक्रम निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? तो उसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जिनेवा। अगला है, निम्न में से कौन सा एफएससी प्रमाण पत्र नहीं है? तो यहाँ पर जो है ये ऑप्शन नंबर ए, अवरक्षा की श्रृंखला, वन संचालन, वन प्रबंधन, ये तीनों ही जो है वो एफएससी प्रमाण पत्र हैं, लेकिन ये नियंत्रित लकड़ी जो है वो आपका एफएससी प्रमाण पत्र नहीं है। तो सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि भारत में मानव हाथी संघर्ष को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली विधियों को चुनें। तो यहाँ पर इसका सही आंसर हो जाएगा मेरे अकॉर्डिंग ऑप्शन नंबर डी, यानी कि अवरोधों की स्थापना, विकर्षक तरीके और निवारक विधियाँ, तीनों ही इसकी जो है विधियाँ हैं। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 69 है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा मानव वन्यजीव संघर्ष को कम करने का एक तरीका है? सही आंसर हो जाएगा हमारा जानवरों को डराने के लिए स्ट्रोब रोशनी का उपयोग करना, ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जिम कार्बेट नेशनल पार्क में मानव वन्यजीव संघर्ष मुख्य रूप से मानव और डैश के बीच रिपोर्ट किए गए हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बाघ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 71, आईयूसीएन के अनुसार वन्य जीवन को लेकर संघर्ष के कितने स्तर हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 3। अगला है कि वन विभाग के अधिकारियों एवं कर्मचारियों की शक्तियों एवं कर्तव्यों के अनुसार वनपाल निम्नलिखित में से किसके आदेशों के अधीन कार्य करेगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आरएफओ। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा van daroga का कर्तव्य है या है? तो यहाँ पर जो है ऑप्शन में दिए हुए हैं आपके, वह अपने अधिकार क्षेत्र के वन अतिक्रमण को रोकने के लिए जिम्मेदार है, बिल्कुल सही है। वह अपने कार्यभार के अधीन पशुओं के चिकित्सा उपचार के लिए जिम्मेदार है, उसे सौंपी गई वन संपत्ति की प्रकृति और सीमा का पूरा ज्ञान होना चाहिए। तो यहाँ पर जो आपके विकल्प जो दिए गए हैं चार ए बी सी डी, तो उसके अनुसार आपका फर्स्ट और थर्ड पॉइंट जो है बिल्कुल सही है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि वन विभाग के अधिकारियों एवं कर्मचारियों की शक्तियों एवं कर्तव्यों के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा van daroga का कर्तव्य नहीं है? तो यहाँ पर इसका सही आंसर हो जाएगा, वह अपने अधिकार क्षेत्र में वायरलेस नेटवर्क के समुचित कार्य के लिए जिम्मेदार है। तो ये इसका सही आंसर हो जाएगा क्योंकि ये van daroga का कर्तव्य नहीं है। अगला क्वेश्चन है हमारा कि जंगल में वन रक्षक का कर्तव्य है कि वह जंगल की डैश पर रक्षा करे, तो ये बीट लेवल यानी कि बीट स्तर पर इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद में है क्वेश्चन नंबर 76 हमारा कि वृक्षारोपण या वनरोपण के माध्यम से वनों के विकास के लिए सरकार द्वारा निम्नलिखित में से कौन सी योजनाएं कार्यान्वित की गई हैं? तो हमारा यहाँ पर पहला है राष्ट्रीय वनीकरण कार्यक्रम, सेकंड है हरित भारत के लिए राष्ट्रीय मिशन और थर्ड है वन अग्नि निवारण एवं प्रबंधन योजना। तो यहाँ पर जो पहला और दूसरा जो है बिल्कुल सही है, जो तीसरा वाला है जो आपका गलत है। तो यहाँ पर जो है वो पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी योजनाएं कार्यान्वित की गई हैं, तो फर्स्ट और सेकंड यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नमी के तनाव का सामना करने के लिए बीज को दिया जाने वाला एक विशेष उपचार डैश कहलाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन है बीज पैलेटिंग, बीज कोटिंग, बीज प्राइमिंग या बीज फिल्मिंग। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बीज priming, option number B. Next question है कि बीज दृढ़ीकरण की विधि में डैश शामिल है। तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो मेरे अकॉर्डिंग होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी, अर्थात वृद्धि नियामकों और सूक्ष्म पोषक तत्वों जैसे जैव सक्रिय रासायनिक विलयनों में बीजों को भिगोना। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पेड़ों या इसकी लकड़ी के सुधार के लिए खड़े पेड़ों से जीवित या मृत शाखाओं या एकाधिक अग्रकों को हटाने को डैश कहा जाता है। तो ये कहा जाएगा छटाई यानी कि प्रूनिंग। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वनों को ग्रह के फेफड़े के रूप में जाना जाता है, वे निम्न में से कौन सा विभिन्न लाभ प्रदान करते हैं? तो यहाँ पर ये इसके सही आंसर हो जाएंगे प्रदूषण नियंत्रण, मिट्टी का कटाव कम करना और बाढ़ शमन। यहाँ पर ये तीनों इसके सही आंसर हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ। तो ये है ऑप्शन नंबर बी में, तो ये इसका सही आंसर होगा। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि पृथ्वी के भूभाग का लगभग कितना वन आवरण है? तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा एक तिहाई। उसके बाद में नेक्स्ट है कि वन जल संभर और आर्द्रभूमि घरेलू कॉमा कृषि कॉमा औद्योगिक और पारिस्थितिक जरूरतों के लिए दुनिया के सुलभ ताज़े पानी के डैश की आपूर्ति करते हैं और हमारी हवा के लिए प्राकृतिक फिल्टर के रूप में कार्य करते हैं। तो यहाँ पर जो इसका आंसर है वो होना चाहिए 75%। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है टी एक्स टू पुरस्कार के संबंध में गलत कथन चुने। तो यहाँ पर जो गलत कथन है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी के पुरस्कार की शुरुआत 2020 में 13 टाइगर रेंज देशों द्वारा की गई थी। तो यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर बी है वो आपका गलत है, इस वजह से ये आपका सही आंसर हो जाएगा, गलत इसमें पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुंदरलाल बहुगुणा के नेतृत्व में चिपको आंदोलन डैश में हुआ था, तो ये उत्तराखंड में हुआ था, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है हिप्पो का पूर्ण रूप क्या है जो जैव विविधता के लिए खतरों के मुख्य कारणों का वर्णन करता है? तो यहाँ पर इसका जो सही आंसर है वो होना चाहिए Habitat destruction, invasion, species pollution, population and over harvesting. तो ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद में जो है क्वेश्चन नंबर छियासी है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा संगठन रेड डाटा बुक जारी करता है? तो उम्मीद है आप सभी इसका आंसर जानते होंगे, option number B I U C N. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बाघ संरक्षण के लिए भारत में प्रोजेक्ट टाइगर कब शुरू किया गया था? तो आप सभी ने इसका आंसर भी कर दिया होगा, ऑप्शन नंबर बी 1973। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा माइक यानी कि हाथियों की अवैध हत्या की निगरानी monitoring of illegal killing of elephant site नहीं है? तो यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर ए, बी और सी तीनों सही हैं, लेकिन इसका जो पूछा गया है कौन सी साइट नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा काजीरंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से भारत का कौन सा कानून और नीति वन संरक्षण के लिए नहीं बनाया गया था? तो यहाँ पर जो चार ऑप्शन दिए गए हैं उनमें से जो ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर होगा, भारत की वन बहाली नीति 1950। उसके बाद में जो है क्वेश्चन अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा अधिनियम वनों कॉमा वन उपज के पारगमन और इमारती लकड़ी और वन उपज पर लगने वाले शुल्क से संबंधित कानूनों को समेकित करने के उद्देश्य से बनाया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा भारतीय वन अधिनियम 1927। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने जौ और रागी के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य और निर्गम मूल्य की सिफारिश की है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति अर्थात cabinet committee on economic affairs. उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि विश्व बैंक के अनुसार कृषि वानिकी और मत्स्य पालन ने 2021 में भारत के सकल घरेलू उत्पाद में कितना मूल्य जोड़ा? तो इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर बी 16.8%। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस मंत्रालय द्वारा एफएसआई रिपोर्ट तैयार की जाती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पर्यावरण और वन मंत्रालय। उम्मीद है आप सभी ने इसका सही आंसर किया होगा। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए वन का योगदान नहीं है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी दवाएं और पॉलीथीन इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में पारिस्थितिक का जनक किसे माना जाता है? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा Ramdev Mishra, option number D. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर 96 के पारिस्थितिक तंत्र और संबंधित प्रकार की गलत जोड़े की पहचान करें। तो यहाँ पर ये जो है गलत जोड़े की पहचान करनी है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C chaparral boreal शंकुधारी वन पारिस्थितिक तंत्र। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसी विशेष क्षेत्र या पारिस्थितिक तंत्र के भीतर विविधता यानी कि डाइवर्सिटी जो आमतौर पर प्रजातियों की संख्या द्वारा व्यक्त की जाती है डैश कहलाती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अल्फा विविधता। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सोलह वन एक पारिस्थितिक तंत्र है जो मैं जो डैश में पाया जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए घास का मैदान यानी कि ग्रासलैंड। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 99 है कि भारत की जनसंख्या का लगभग कितना भाग अभी भी कृषि पर निर्भर है। तो इसका जो आंसर है वो होना चाहिए आधा।
उसके बाद लास्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सी रबी फसल है? तो उम्मीद है आप सभी ने इसका सही आंसर क्या होगा। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, चना। तो दोस्तों ये हमने आपको van daroga की परीक्षा में जो भी प्रश्न आपसे पूछे गए थे उन सभी के आंसर्स हमने अपनी तरफ से सही और सटीक आंसर प्रोवाइड कराने की कोशिश की है। उम्मीद है आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। और दोस्तों जब आपकी ऑफिशियल आंसर की जाएगी उसके बाद में हम आपके लिए अपने चैनल पर एक पोल भी क्रिएट करेंगे जिसके आधार पर हम एक कट ऑफ एनालिसिस की वीडियो भी लेके आएंगे आपके लिए। दोस्तों इतना ही था इस वीडियो में। अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। Thank you so much.